नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times और मैं ज्योति यादव लेकर आई हूं आपके लिए Good News Bulletin. तो आइए जानते हैं कि तेजी से बदलते प्रदेश में पिछले 24 घंटों में आखिर क्या कुछ बदला है। कर्मचारी चयन आयोग ने स्टेनोग्राफर ग्रेड C और D के 2006 पदों पर भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दी है। आवेदन 26 जुलाई 2024 से शुरू हुए और अंतिम तिथि इसकी 17 अगस्त 2024 है। फीस जमा करने की आखिरी तारीख 18 अगस्त 2024 है। अगर आवेदन में कोई गलती हो तो उसे सुधारने की सुविधा 27 से 28 अगस्त 2024 की रात 11 बजे तक उपलब्ध होगी। पहले चरण की कंप्यूटर आधारित परीक्षा अक्टूबर या नवंबर 2024 में आयोजित की जाएगी। ये पद केंद्र सरकार के विभिन्न मंत्रालयों और विभाग में भरे जाएंगे। यदि उम्मीदवार SSC द्वारा आयोजित स्टेनोग्राफर ग्रेड C और D की भर्ती परीक्षा में भाग लेना चाहते हैं, उन्हें SSC की आधिकारिक वेबसाइट ssc.government.in पर जाकर आवेदन करना होगा। उत्तर मध्य रेलवे ने दैनिक यात्रियों की सुविधा के लिए एक महत्वपूर्ण कदम उठाया है। कानपुर से अलीगढ़ के बीच 1 अगस्त से फास्ट मेमू ट्रेन का संचालन शुरू होने जा रहा है। यह ट्रेन इटावा, शिकोहाबाद, फिरोजाबाद जैसे बड़े स्टेशनों पर 2 मिनट और छोटे स्टेशनों पर 1 मिनट के लिए रुकेंगी। रेलवे अधिकारियों के अनुसार जल्द ही प्रयागराज, झांसी, लखनऊ, बांदा और चित्रकूट के लिए भी फास्ट मेमू ट्रेन चलाई जा सकती है। सरकार की मंशा आगरा एयरपोर्ट को अलीगढ़ के डिफेंस कॉरिडोर से जोड़ने के लिए नए हाईवे और इसके सहारे आर्थिक गलियारे को विकसित करने की है। इसे अलीगढ़ शहर के बाहर से गुजर रहे राष्ट्रीय राजमार्ग बाईपास से जोड़कर बनाया जाएगा और आगरा में खंदौली के पास यमुना एक्सप्रेसवे से जोड़ा जाएगा। केंद्र सरकार द्वारा पेश किए गए बजट में अलीगढ़-आगरा हाईवे के लिए धनराशि की व्यवस्था की गई है। इससे अलीगढ़ आगरा के बीच प्रस्तावित फोर लेन हाईवे का निर्माण अब तेजी से पकड़ेगा। तेईस सौ पचासी करोड़ रुपए से बनने वाले पैंसठ किलोमीटर लंबे इस हाईवे के लिए फरवरी में टेंडर पास किया गया था, मगर भूमि अधिग्रहण आदि की प्रक्रिया होनी शेष है। अफसरों का दावा है कि अगर सब कुछ सही समय पर होता रहा तो 2 साल के भीतर रफ्तार का यह प्रोजेक्ट तैयार कर लिया जाएगा। बनारस का तेजी से विस्तार हो रहा है, इसी के साथ अफोर्डेबल housing scheme भी तेजी से डेवलप हो रही है। वाराणसी विकास प्राधिकरण ऐसी स्कीम को तवज्जो दे रहा है जिसमें बिल्डर कम एरिया में ज्यादा और सस्ते फ्लैट्स उपलब्ध करवाए। खास बात यह है कि एक महीने के अंदर में बीडीए ने ऐसी 3 परियोजनाओं को मंजूरी दी है जिनमें कम क्षेत्र में अफोर्डेबल समिति डेवलप करते हुए ग्रुप हाउसिंग के तहत ज्यादा से ज्यादा फ्लैट्स कम बजट में बनाए जाएंगे। आने वाले समय में वाराणसी में ऐसे कम से कम एक दो नहीं बल्कि कई प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं। कोशिश यही है कि लोगों को कम बजट में आशियाना मिल सके। आगे भी प्राधिकरण इस तरह के प्रोजेक्ट लाता रहेगा। प्रदेश की दोनों प्रमुख यूनिवर्सिटी दीनदयाल उपाध्याय gorakhpur university और Madan Mohan Malviya university of technology अपने छात्रों की सुविधा बढ़ाने के लिए जल्द ही ऑनलाइन क्लासेस शुरू करेगी। यूजीसी से अनुमति मिलने के बाद अगस्त के अंत तक रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। डीडीयूजी में पहले वर्ष के लिए एमबीए और एमएससी मैथ्स कोर्स, जबकि एमएमयूटी में बीबीए और एमबीए कोर्स की शुरुआत होगी। Good News Bulletin में फिलहाल के लिए बस इतना ही। इसी तरह की तमाम बड़ी खबर के लिए आप बने रहे हमारे साथ और देखते रहें Uttar Pradesh Times.
हम हैं देश के दिल उत्तर प्रदेश की धड़कन, Uttar Pradesh Times.